अमश्कार दोस्तों मेरे नाम में भालचंद्र ब्रह्म्हांड सिद्याश्ट्र में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियों में हम चर्चा करेंगे दिनांक 8 सितंबर 2023 का संपुना राशिपल उससे पहले आज की दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे आज का जो दिन है शुक्रवार का है शोबल नाम सवमसर है सुरिय का तक्षिन आयन चल रहा है वर्षा रुती है निज़े चावन मास्ट के रुष्ण बक्ष की नववेधिती है नक्षतर मुर्ज़ है योग सिद्धी है दिन का जो करण है वो गर है और जो रात का करण है वो वली है आज की दिन का जो गुलिक काल है वा शुरुआत होगा सुबस साथ बजकर चावालस मिनिट से लेकर नौव बजकर सतरा मिनिट तक उसे बिदमोर्द दोपर बारा बज़े से लेकर बारा बज़कर अड़तालिस मिनिट तक होगा गुलिककाल और अभिजेत मुर्थ दिन के शुबकाल अगदी कह जाते हैं इसमें किसी भी प्रकार के महत अप्रुनकाम या फिंजर ने आप ले सकते हो उसे वेरेकर आज के दिन का जो राहुकाल है वो शुरुवात होगा सुबह 10 बचकर 11 बचकर 12 बचकर 24 मिनिट तक और यमगंड़काल दोपर 3 बचकर 31 मिनिट से लेकर 5 बचकर 24 मिनिट तक का होगा राहुकाल और यमगंड़काल दिन के अशुबकालावदी कह जाते हैं इसमें किसी भी प्रकार के महत प्रुणकाम या फेनिरने बिल्कुल भी नहीं लेना उसी प्रकार आज के दिन का जो चंदरमा है ये चंदरमा संपुर्ण दिन मिथुन राशी में ब्रह्मन करेगा ये चंदरमा शनी के साथ त्रिकोन योग करने जा रहा है मंगल के साथ केंदर योग करने जा रहा है उसी प्रकार आजी के दिन रवी और गुरू का त्रिकोन योग भी होने जा रहा है यह द्रसिती सामने रखते हुए 12 राशियों का राशिवल क्या होगा इस विशाय पर अब हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले राशिय है मेश राशिय। उसी प्रेकार अगर आपके से के relationship में उनके साथ आज आपके harmony बहुत अच्छी दीखे जाएगी अगर नई relationship बनाना चाते है तो भी आज का जो दिन है बहुत ही ज़्यादा शुब वलदाई साबित होगा आपके जीवन में जो भी मैं तो पुर्ण प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन वाली बाते होगी तो वो आने वले दो से तीन दिन में उससे रिलेट कुछ अच्छी कबर आपको मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है उसे परकर share market में ट्रेट करते हैं तो कुछ अच् का स्वास्थ के बारे में द्यान देना होगा बाकी सबी बाते हैं वह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुब परदाई साभीत होगी इसके बाद की जो राशी है, वो है ब्रिशव राशी ब्रिशव राशी के द्वित्य वां में चंद्रमा का ब्रमण र रबह का द्शम बाव में सिर्शनि के साथ या चंद्रमा के इन्द्र identific करने जा रहा है इस प्रकार इसे तरवी के साथ आपके वियाभाव का जो गुरू है वह तरीकों उन्यक्रने जा रहा है मैं तो पुर्ण दिन है आपके लिए आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाव वगरा हो सकता है मैं तो पुर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है उस प्रकार आपका जो भी कारेश जिए कोछ फिर्ण चिप में हैं वहां पर चोटे मूटे बातों को लेकर तकरा हो सकती है कुल मिलाकर देखा जाए तो आज की दिन आपका शुबधुकलद्धाय सावित होगा के बाद की जो राशी है वो है मित्षण राशी अधर मैं चंद्रमा। समा करने जा intuitions वगरा मिल सकते हैं long term में अगर आप कोई नई बात सोच रहे हो तो उससे लिए कुछ अच्छे बाते आज के दिन होने की संभावना बहुत ही अच्छे बंद रहे हैं लेकिन घर के जो पूरुष वर्ग होंगे उनके साथ चोटी मोटी बातों को लेकर तकरा हो सकती है उसे कि अश्रूंगे उनसे वह आपको कुछ अच्छे मदद मिल सकती है तो देखा जाएं सावीत होगा उलाइब करने जा रहा है आपके दितिया बाहरा मेंसित रवी के रहा है वह त्रिकोरियो करने जा रहा है काफी ज़्यादा घूमने हैं फिर ने मौला आज का दिन होगा आप बहुत हदा एक्जस्ट हो सकते हैं अकर झाल काफ के दिन खृक लाव बन से प्रेवलन्द मीथरे कुंछ अच्छे ऑग में हो सकते हैं कुछ अच्छी investment भी हो सकती है तो दिन बहुत ही अच्छा है इसका पूरी तरह से लाब लीचे इसके बात की जो राशी है वो है सिंग राशी सिंग राशी के लाब उपवाम में से शनी के साथ येजनरमा ट्रच्त कंदरियों करने जा रहा है वह सोल जबतर बहए कि ने खास करें आज तर लाब यह सकती है उसे पर रेकर अगर आप इवाईत है तह आपकी जो भआए वाई जुड़िदार है उनके साथ आज आपके हार्मनी काफी अच्छे देखी जाएगे, उनके साथ कही बाहर गुमना फिलना भी हो सकता है, सिर्फ आपकी जो spending रहेंगे, खर्चे रहेंगे, उस पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा, लेकिन आने वाले 2-3 दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा श के बात की जो राशी है, वो है कन्या राशी, कन्या राशी के दशंबाव में चंदरमा का बरमनर आपके शाष्ट बाव में सिर्फ शनी के साथ यह चंदरमा त्रिकोनियों करने जा रहा है, आपके राशा में सिर्फ मंगल के साथ यह चंदरमा के अंदरियों करने जा रहा ह महतोपुर्ण दिन है आपके लिए आपका जो भी कारेशेत्र है उससे रिलेटर कुछ अच्छे महतोपुर्ण काम आज की दिन होने की संभावना काफी अच्छे बन रही है उससे प्रगा आपका जो भी कारेशेत्र है वहाँ पर आपको सराना मिल सकती है लेकिन थोड़ा सा आपका जो भी कारेशत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे चोटी मुठी बातों को लेकर तकरा हो सकती है सबसे महत्व पुर्णबाद आने वाले दोसे इन दिनों में आपका भूमना फिनना बहुत ही ज्यादा हो सकता है लेकिन कुछ अच्छे लाव अगरा मिल सकते है आपकी जो वयवय जोड़ीतर रवी के साथ भी आपकी जो हार्मनी है वह काफी एच्छे देखे जाएके उनके साथ भी कही बाहर गुमना फिनना हो सकता है अनेक्स्पेटेट लाव अगरा मिलने की संभावना बहुत ही ज्यादा बन रही है इसके बाद की जो राशी है वो है तुला राशी तुला राशी के पंचम बाव में चंदर्मा का ब्रह्मन है राफिक तुला राशी के भागे बाव में चंदर्मा का ब्रह्मन है राफिक पंचम बाव में से शनी के साथ ये चंदर्मा त्रिकोन्यों करने जा रहा है आपके व कावित होगा मैं तो काम करने के लिए आप तयार हो जाएगा और वह काम होते हुए भी नजरेगा आपको जो मूड होगा वह भी काफी खिला के लिए नजर आगा अगर आपके साथ आपके हार्मनी बहुत अच्छे देखेंगे लॉंग टर्म में अगर आपने कोई इंवेस्म आप यह देखेंगे लेकिंग आज के दिन आप किसी भी प्रकार के लोंस वगरा बिलकुल भी नहीं लिना इसके बात की जो रशी है वो है बुरिच्चिक रशी के अश्टम भाव में चंधरमा का भ्रहमन है आपके ये जौर्वन में सुप्रवी के साथ आपके 6 बाव का जो गुरू है वो तृकूनियों करने जाघके । मैं तो पुर्ण दिन है आपके लिए स्वास्त के बारे में ध्यान देना आवशक होगा स्वास्त के समस्ता है चोटे मोटे आ सामने आ सकती है गर के जो लोग को है यो खा सकते हैं उनके साथ आपकी जो रिलेशन्शिप है वह बहुत ही अच्छी देखी जाएगी उसी प्रका है उसमें सुधार किया जाएगा और जो भी आप सुधार करोगे वह सकारत में हो सकते हैं उल्मिला के देखेज़ा तो आप दिन आपके लिए शुभुफा लिदाई साबित होगा इसके बाद जो राशी है वो है धनो राशी के सब्तरा मावं का द्रिकोनयों करने जा रहा है उन के सद आज आपके व्हाग्या ओध 돌म करने कर लहा है बहुत ही अच्छा और महत्तों पुर्ण दिन है आपके लेखास करके अगर आप विभाई तो आपकी जो वाइक जो डिदर है उनके साथ आज आपके हारवनी काफी एच्छी देखी जाएगी उसी प्रकार जो भी आपके आपके अच्छी तरह हो सकती है सबसे महत्तों पुर् है जो इनर्जी डेवल है जो स्वकरात्मक्ता है वह बहुत ही अच्छी देखे जाएगी जो कामा मत्त मिलोगे आने वले दो से तिन दिनों में वह काफ़ सही रूप से पूरे होगे नदर आएंगे कुल मिला के देखा जाए तो भाग्य कारक दिन है आपके लिए इसका उससे परकर आपके वाग्य में सब्सक्राइब के साथ जय चाथ रही के साथ आपके चतुर्थ भाउ का जो गुरु है वह दृकुनियों करने जा रहा है उसी परकर किसी परकर कि दिन में तो भूरण निरने बिल्कुल भी नहीं लेना अगर आभी भाइत्वाइट वह जो आपके लिए शोफर्दाई सावित होगा के बाद की जो राशी है वो है कुम्भ राशी के पंचम्भाव में चंद्रमा का ब्रह्मना रावे के राशे में से शनिक के साथ यह चंद्रमा केंद्रियों करने जा रहा है में तो को दिन है आपके लेखास करके आपके आपके अगर किसी के रिलेशनिक्शिप में होगे उनके साथ आपकी अच्छी बन रहे हैं अगर आप किसी के रिलेशनिशिप में हैं उनके साथ भी आपके हार्मनी बहुत अच्छी देखी जाएगी उसी प्रकार अगर आप इस वाहित हो तो आपके जो वैवाई जुर्दार है उन में और आप में जो तने हुवे रिशिते तो आने वले दो से इन दिनों में पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएगा आदूनों आपके जाएगा उनके साथ आपके अच्छी तरह किसे कट सकता है आचा आप घर पर रहना पसंद को रहें आराम करना पसंद को रहें और वह आराम आपको मिलेगा भी तो दिन आपके लिए शुबफलदाई साबित होगा तो दोस्तों ये था दिना आठ सितम्बर 2000 ते इसका संपुण राशिफल आपको राशिफल कैसे लेगा आपके इस प्रकार से आनुबों की या नीचे कमेंट मॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना ये चैनल है ब्रह्मादे सिद्धियाष्ट्रों इसे भी लाइक चार जरूर करना धन्यवाद